Hello everyone, welcome to Knowledge IQ studio. मैं Lakhan भारद्वाज आपका अपने current affair शो में स्वागत करता हूं, जिसका नाम है daily current affair with Lakhan. आज हम एक जून के जितने भी current affair हैं वो discuss करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड subscribe करें और बेल आइकन पर प्रेस करें जिससे मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप मुझे Facebook और Telegram पर ही फॉलो कर सकते हैं। Facebook और Telegram का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चलिए आज की current affair शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए नामित किया है? तो बीसीसीआई ये इंडियन क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है और इसने किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए नामित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रोहित शर्मा। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं, रोहित शर्मा को बीसीसीआई ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामांकित किया है। ये खेल जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। मूव नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने चिकित्सकों के वेतन में वृद्धि की घोषणा की है? तो कौन सी राज्य सरकार है जिन्होंने डॉक्टर्स का जो सैलरी थी उसमें वृद्धि की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने चिकित्सकों के, डॉक्टरों के वेतन में वृद्धि की घोषणा की है। जैसे इमेज में देख पा रहे हैं, ये महाराष्ट्र के सीएम हैं उद्धव ठाकरे जी, इन्होंने चिकित्सकों के वेतन में वृद्धि की घोषणा की। वो नेक्स्ट क्वेश्चन, आईएमएफ आईएमएफ ने किस देश को कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए 732 मिलियन डॉलर देने की घोषणा की? आईएमएफ आईएमएफ फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो आईएमएफ ने किस देश को 732 मिलियन डॉलर दिए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। बांग्लादेश को आईएमएफ ने 732 मिलियन डॉलर दिए हैं जिससे वो कोविड नाइन्टीन महामारी है उससे लड़ सके। मूव नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में missile park Agniprastha Agniprastha missile park के निर्माण की नींव रखी गई है, या ये कह सकते हैं आधारशिला रखी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं, आंध्र प्रदेश में मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ के निर्माण की नींव रखी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। मूव नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने हाल ही में प्रवासी मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया? तो किस राज्य ने किया है स्वरोजगार योजना का शुभारंभ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी उत्तराखंड। ऐसा है इमेज में देख पा रहे हैं, ये उत्तराखंड के सीएम हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत जी और इन्होंने ही प्रवासी मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है। तो इसका करेक्ट आंसर है उत्तराखंड। वो नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश कृत्रिम बुद्धिमत्ता AI, AI full form artificial intelligence के उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल हो गया है, या ये कह सकते हैं उसने एआई की रेस जीत ली है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका। अमेरिका ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय पैनल की रेस जीत ली है। इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका। वो नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका के सीएम तो आपको, सॉरी, अमेरिका के प्रेसिडेंट आपको पता ही है डोनाल्ड ट्रंप, और अमेरिका की जो कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी। वो नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2020 कब मनाया गया? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है ऑप्शन सी 31 मई को। 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। ये मनाया क्यों जाता है? ये तंबाकू की रोकथाम करने के लिए, उससे जुड़ी हुई जो बीमारियां हैं तंबाकू खाने से, उसकी जागरूकता के लिए मनाया जाता है, जिससे लोग इससे कम से कम खाएं या खाना बंद कर दें। उसके जो दुष्प्रभाव हैं तंबाकू खाने के, उनकी जागरूकता के लिए ये 31 मई को हर साल मनाया जाता है। मूव नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला एआई पोर्टल, भारत का पहला एआई पोर्टल किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? एआई पोर्टल मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसा हम आज इमेज में देख पा रहे हैं, national AI portal of India. ये किसने लॉन्च किया है, किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय के जो मंत्री हैं डॉक्टर रविशंकर प्रसाद जी, इन्होंने पहला एआई पोर्टल लॉन्च किया। तो भारत का पहला एआई पोर्टल किसने लॉन्च किया? इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय। ये आईटी उद्योग में बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया है। हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी जो मंत्री हैं वो कौन हैं? डॉक्टर रविशंकर प्रसाद जी। वो नेक्स्ट क्वेश्चन, यस बैंक ने डिश टीवी में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? एक बार मैं क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ। यस बैंक ने डिश टीवी में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया या फिर कितने प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल की है? तो इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 24.19%। 24.19%, 24.19% हिस्सेदारी हासिल की है यस बैंक ने डिश टीवी में। मूव नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वित्तीय कंपनी ने अपने उत्पादों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए एक कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट पाई लॉन्च किया है? तो पाई चैटबॉट किसने लॉन्च किया है? जैसा इमेज में आप देख पा रहे हैं, वो जो एनपीसीआई है, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, National Payments Corporation of India, तो एनपीसीआई ने अपने प्रोडक्ट जैसे फास्टैग है, बीमैप है, ऐसे जो उत्पाद हैं उसमें जागरूकता पैदा करने के लिए चैटबॉट पाई लॉन्च किया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई। जैसा आप इमेज में देख पा रहे हैं, तो एनपीसीआई ने एआई आधारित चैटबॉट के लिए पाई लॉन्च किया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो आज के current affairs हम discuss किए। आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, और हर क्वेश्चन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखें जिससे आपको याद रहे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे और भी लोग नॉलेज गेन कर सकें। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.